और कैसे हो मित्रों, मज़े से ज़िंदगी बिता रहे हो कि नहीं? तो आज मैं बात करूँगा कुछ ऐसे movies के बारे में जिसे देखकर आपका तोप सलामी देगा और गोले दागने के लिए तैयार हो जाएगा। यानी कि आज मैं कुछ ऐसे movies के बारे में बात करूँगा जिसे देखकर आप अपना बंदूक लोड कर लेंगे और चलाने के लिए मजबूर हो जाएँगे। तो अगर आप एक गबरू जवान मर्द हैं और अपने रॉकेट पर किसी को बैठाने की क्षमता रखते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले कृपया चैनल को subscribe करें और घंटे को भी दबा दें। तो चलिए देखते हैं। सीक्रेट गेम थ्री ये साल उन्नीस सौ चौरानवे में आई एक थ्रिलर movie थी। कहानी एक पति पत्नी की है जो हमेशा घपाघप और टपाटप नहीं करते हैं, जिसकी वजह से मालदार पत्नी उदास रहने लगती है। यानी कि मालदार या औरत का पति उसकी काम वासना नहीं मिटाता और न ही उसे जन्नत की सैर कराता है। तो इसी दौरान काम वासना में तड़पती मालदार या औरत एक वैश्या औरत से मिलती है और उसी की तरह दूसरे मर्दों के साथ मज़े करने लगती है। लेकिन असली मज़ा तो तब आता है जब एक पागल आदमी मालदार औरत के पीछे पड़ जाता है और हर रोज उसके साथ पलंग हिलाना चाहता है। स्केप फ्रॉम ब्रोथल ये साल उन्नीस सौ बानवे में आई एक एक्शन क्राइम movie थी। कहानी दो मालदार बहनों की है जिनका तन बदन देखकर कोई भी उनको पाना चाहेगा और उनके साथ सुहागरात मनाना चाहेगा। ये दोनों मालदार बहनें लोगों को रिझाती हैं और अपना जिस्म बेचकर पैसा कमाती हैं। लेकिन इन दोनों में से बड़ी बहन अपने बॉयफ्रेंड से झूठ बोलती है कि वो लोगों के साथ चद्दर में गद्दर नहीं मचाती है, बल्कि फैक्ट्री में काम करके पैसा कमाती है। किंतु असली मज़ा तो तब आता है जब हौसी आदमी अपनी आँखों से ही अपनी गर्लफ्रेंड को लोगों की रातें रंगीन करते देख लेता है। सॉर्सरेस ये साल उन्नीस सौ पंचानवे में आई एक हॉरर movie थी। कहानी दो दोस्तों की है जो एक ही कंपनी में काम करते हैं और जिनकी पत्नियाँ जादूगरनी एवं चुड़ैल हैं। दरअसल पहले दोस्त की वाइफ जादू टोना करके दूसरे दोस्त का एक्सीडेंट करवा देती है ताकि उसके पति का प्रमोशन हो जाए। लेकिन जब दूसरे दोस्त की पत्नी को पता चलता है कि उसके पति पर जादू टोना किया गया है तो वो भी दूसरे आदमी पर जादू टोना करती है और अपना बदला लेती है। movie में इन सब जादू टोना के साथ साथ गर्मा गर्म सीन भी है जो आपका दिन बना देगा। हॉलिस लैपटॉप भर ये साल 2020 में आई एक कॉमेडी movie थी। कहानी एक पति पत्नी की है जिनका शादीशुदा ज़िंदगी एकदम चकाचक और धकाधक चल रहा है। लेकिन एक दिन हौसी पति को पता चलता है कि उसकी पत्नी की एक दोस्त आने वाली है जिससे उसकी पत्नी प्यार करती थी। यानी कि मालदार पत्नी महिला और पुरुष दोनों के साथ पलंग हिलाती है और ज़िंदगी का मज़ा उठाती है। किंतु मालदार पत्नी के पैरों तले ज़मीन तब खिसक जाती है जब उसका पति इन दोनों महिलाओं के साथ मिलकर ताता थैया करना चाहता है। फ्राइडे द थर्टींथ ये साल 2009 में आई एक स्लैशर movie थी। कहानी एक खुखार आदमी की है जो अपने इलाके में गए सारे लोगों को गाजर मूली की तरह काट देता है। दरअसल इस खुखार आदमी की माँ को कोई इसी के सामने मार देता है, जिसकी वजह से ये आदमी एक खुखार जानवर बन जाता है। लेकिन कहानी में टर्निंग पॉइंट तब आता है जब कुछ हौसी लोग अपनी गर्लफ्रेंड के साथ रंगरलियाँ मनाने खुखार आदमी के इलाके में चले जाते हैं। तो खुखार आदमी कैसे इनकी उम्मीदों पर पानी फेरता और कैसे इन्हें तड़पा तड़पा के मारता है, ये जानने के लिए आपको ये movie देखनी होगी। वैसे movie में घपाघप और टपाटप वाले भी सीन है तो चिंता ना करें।